दोस्तों, हमारा आज का विषय बहुत ही खास है, इसलिए इस वीडियो को पूरा देखें और पाएं अपने सवालों का जवाब। हम ऐसा इसलिए कह रहे हैं क्योंकि आज हम आपके उन सवालों का जवाब देने वाले हैं जिनके जवाब आप जानना तो चाहते हैं, लेकिन कई लोग इनको पूछने से कतराते हैं क्योंकि ये सवाल आपकी निजी ज़िंदगी से जुड़े हुए होते हैं। लेकिन यकीन मानिए, आपको हमारे इस वीडियो के माध्यम से आपके मन में चल रही उलझन से पूरी तरह छुटकारा मिलेगा। नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल जिसका नाम है किडनी ट्रीटमेंट विदाउट Dialysis. हम अपने चैनल के माध्यम से आपको हमेशा किडनी से जुड़ी कई ज़रूरी जानकारियां देते हैं, पर हमारा आज का विषय हमारे रोजाना के विषय से कुछ हटकर है। हमें कमेंट के माध्यम से कई लोगों ने पूछा कि किडनी मरीजों को शादी के बाद कैसी लाइफ जीनी चाहिए, और मोस्टली लोग जानना चाहते हैं कि वो अपनी Family Planning कर सकते हैं या नहीं। ये बहुत ही अच्छा सवाल है क्योंकि अधिकतर लोग इसका जवाब जानने की इच्छा रखते हैं। तो आपके इसी सवाल के जवाब के साथ आज हम आपके सामने आए हैं और आपको ये भी बताएंगे कि किडनी के मरीज शादी के बाद अपनी लाइफ कैसे जी सकते हैं और उन्हें किन बातों का ध्यान रखना चाहिए। अपनी आज की चर्चा को आगे बढ़ाएंगे, लेकिन इससे पहले जिन लोगों ने अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अधिकतर लोग जानना चाहते हैं कि किडनी रोगी शादी के बाद कैसी ज़िंदगी जी सकते हैं, तो आपको इसके लिए कुछ बातों का खास ध्यान रखना होगा, जिसे हम आपको कुछ पॉइंट्स देकर समझाते हैं। जिसमें पहला पॉइंट है आपकी डेली लाइफ। किडनी के मरीजों की डेली लाइफ स्वस्थ इंसानों से थोड़ी अलग होती है। क्या सोचने लगे? अरे भाई, थोड़ी सी अलग, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि आप खुद को बीमार समझो। थोड़ी सी अलग से हमारा मतलब है कि किडनी के मरीजों को अपनी रोजाना की ज़िंदगी में हर काम समय पर करना होता है, मतलब कि टाइम टू टाइम। जी हाँ, किडनी के मरीजों को सुबह जागने से लेकर रात को सोने तक के समय में थोड़ा सा भी बदलाव हानिकारक हो सकता है, इसलिए आपको ध्यान रखना होगा कि आप अपनी दिनचर्या में किसी भी प्रकार का कोई बदलाव ना करें और हाँ, सुबह व्यायाम जरूर करें जिससे आप पूरा दिन फिट महसूस कर सकें। ऐसा करके आप शादी के बाद भी अपनी लाइफ ठीक से जी सकते हैं। चलिए अब जाते हैं अपने दूसरे पॉइंट पर, जो है हेल्दी डाइट। जैसा कि हमने आपको हमेशा से बताया है कि किडनी के मरीजों की डाइट उनके लिए उतनी ज़रूरी है जितनी कि उनकी दवाइयाँ। जी हाँ, बिल्कुल सही सुना आपने। किडनी के मरीजों को अपने उपचार के दौरान अपनी डाइट का खास ख्याल रखना पड़ता है, क्योंकि उनकी डाइट उनके इलाज का 50% भाग होती है, यानी कि उनके इलाज में जितना असर दवा करती है उतना ही असर उनकी डाइट भी करती है। शादी के बाद भी किडनी के मरीजों को अपनी डाइट में किसी भी प्रकार का कोई बदलाव नहीं लाना है। इस बात का खास तौर पर आपको ध्यान रखना है कि इससे आप एक स्वस्थ जीवन जी सकते हैं। आते हैं अपने अगले पॉइंट पर, जो कि शादी के बाद बहुत ही ज़रूरी होता है। शादी के बाद आपको ज़रूरी है कि आप टेंशन फ्री लाइफस्टाइल जिएं और साथ ही अपने पार्टनर के साथ एक मजबूत बॉन्ड बनाकर रखें। किडनी के मरीजों की ज़िंदगी थोड़ी सी अलग होती है, इसलिए उन्हें शादी के बाद अपने पार्टनर के साथ मेंटली बॉन्ड बनाकर रखना चाहिए, जिससे उनकी लाइफ में हैप्पीनेस बनी रहे।
इसके लिए ज़रूरी है कि सबसे पहले किडनी के मरीज़ खुद अपने दिमाग को शांत रखें और खुद मेंटली फिट रहें, क्योंकि जब आप दिमागी तौर पर फिट होंगे तो आप अपने पार्टनर को भी खुश रख पाएंगे। किसी भी रिश्ते में सबसे ज़रूरी होता है कि आप एक दूसरे की फीलिंग्स को समझें। इसके लिए किडनी रोगियों के दिमाग का शांत रहना बहुत ज़रूरी होता है। इससे आप शादी के बाद भी एक अच्छी ज़िंदगी जी सकते हैं। चलिए अब आते हैं बहुत ही महत्वपूर्ण पॉइंट पर, क्योंकि किडनी रोगी का अक्सर यही सवाल होता है कि वो शादी के बाद Family Planning कर सकते हैं या नहीं, क्योंकि उन्हें इस बात का डर बना रहता है कि कहीं उनकी आने वाली संतान में इस रोग के कोई लक्षण तो नहीं हो जाएंगे। ऐसा सोचना स्वाभाविक भी है, क्योंकि कोई भी माता-पिता ये नहीं चाहते जिस समस्या से वो गुजर रहे हैं वही उसी समस्या से उनके बच्चे को भी परेशान होना पड़े। तो इसके लिए हमारा सुझाव है कि आप Family Planning के बारे में सोच रहे हैं तो आप डॉक्टर से प्रॉपर एडवाइस लीजिए। हम ऐसा इसलिए कह रहे हैं क्योंकि इस सवाल का सही जवाब आपको किसी भी वीडियो में नहीं मिल पाएगा। आप सोच रहे होंगे ऐसा क्यों? क्योंकि किडनी के मरीजों की बीमारी और उनकी स्टेज अलग-अलग होती है। उनकी रिपोर्ट्स और उनकी सेहत दोनों को देखकर ही डॉक्टर सही सुझाव दे पाते हैं। इसलिए ज़रूरी है कि आप सही डॉक्टर का चुनाव करें जो आपको किडनी रोग का सही उपचार दे और आप अपनी इस उलझन से बाहर निकल पाएं, क्योंकि माता या पिता बनने के लिए आपके शरीर का स्वस्थ रहना भी ज़रूरी है। कहीं ऐसा ना हो कि आपका स्वास्थ्य भी खराब बना रहे और आपकी आने वाली संतान भी इस समस्या को झेले। तो इन बातों का ध्यान रखकर शादी के बाद भी किडनी के मरीज एक स्वस्थ जीवन जी सकते हैं। इसके साथ आपको अपनी किडनी में खराबी के लिए अच्छे उपचार की ज़रूरत होती है। इसके लिए हमारा सुझाव है आप आयुर्वेदिक उपचार लें, क्योंकि किडनी को स्वस्थ रखने के लिए आयुर्वेदिक उपचार सबसे सफल इलाज माना गया है, क्योंकि इसमें आपको सिर्फ दवाइयों का सेवन करना होता है और साथ ही अपनी डाइट में कुछ चीज़ों से परहेज करने होते हैं। इसके साथ ही इस उपचार में आपको Dialysis जैसे दर्द को भी झेलना नहीं पड़ता और ना ही आपको किडनी ट्रांसप्लांट के महंगे खर्च को उठाना पड़ता है। कुछ बातों का ध्यान रखें, समय पर खाना खाएं, रोजाना व्यायाम करें और खुश रहें। बस इन्हें अपनी रोजाना की लाइफ में शामिल करें और शादी के बाद भी आप स्वस्थ जीवन जी सकते हैं। अगर आप किडनी की समस्या से परेशान हैं तो आपको कर्मा आयुर्वेदा से उपचार करवाना चाहिए, क्योंकि कर्मा आयुर्वेदा का आयुर्वेदिक उपचार किडनी रोग से मुक्त करवाने में 100% सफल सिद्ध हुआ है। कर्मा आयुर्वेदा से इलाज लेकर ये किडनी के मरीज कैसे स्वस्थ हुए, आइए सुनते हैं उनकी कहानी उन्हीं की जुबानी।
नमस्कार दोस्तों, आज किडनी की समस्या की कड़ियों में एक पेशेंट और जुड़े हैं। जानेंगे उनसे क्या क्या समस्या हो रही थी और कैसे कैसे उनको आराम मिला है। क्या नाम है आपका?
विशाल कुमार, पंजाब,
कहाँ के रहने वाले हैं? कहाँ से पंजाब में?
मुकेरियां।
मुकेरिया। जब आए थे तो उस समय क्या क्या दिक्कत आ रही थी आपको?
शरीर में दर्द वगैरह रहती थी, चक्कर आते थे, कमजोरी रहती थी शरीर में।
ये कहां से कराए थे टेस्ट आपने?
ये मुकेरियाँ हैं।
मुकेरिया तो टेस्ट है ये, ये अमर क्लिनिकल लैब का टेस्ट है। 26/8/2020 की ये रिपोर्ट है, एक महीने पहले की रिपोर्ट है। 5.1 क्रेटिनाइन है इस रिपोर्ट के अंदर, यूरिया 64 के आसपास है, हीमोग्लोबिन 8.5 है, एक महीना पहले की रिपोर्ट है। एल्बुमिन 4 प्लस है, आप देख सकते हैं इस रिपोर्ट के अंदर। एक महीने के बाद इन्होंने दोबारा टेस्ट कराया और फिर मुकेरिया से ही कराए, दिखाएं। और अब ये करा के लाए हैं टेस्ट, इसके अंदर 20 सितंबर 2020 सेम लैब से कराया, क्रेटिनाइन घट के हो चुका है 4.3, यूरिया नॉर्मल हो चुका है 55 हो चुका है, यूरिया की नॉर्मल रेंज 55 है इस लैब की, एल्ब्यूमिन 3 प्लस हो गया है। जमीन आसमान का फर्क पड़ा 3 महीने के अंदर। मुकेरिया पंजाब के पेशेंट है और पहले काफी दिक्कत थी और काफी आराम पड़ा है, और 1 मंथ में ही इनको मेजर इंप्रूवमेंट विजिबल हुई है। आगे फर्दर इनको और इंप्रूवमेंट भी विजिबल होंगे। फिजिकली भी patient is feeling much better. Stop kidney dialysis.
आप किसी भी वक्त हमें कॉल कर हमसे संपर्क कर सकते हैं और हमारे एक्सपर्ट्स की राय ले सकते हैं। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई है तो आप इसको लाइक करें, साथ ही इस ज़रूरी जानकारी को शेयर करना ना भूलें। वीडियो से जुड़ा कोई भी सवाल या सजेशन हो तो आप कमेंट बॉक्स में लिखकर हमें ज़रूर बताएं।